नमस्कार। ऐसे लोगों की चिंता स्वयं भगवान करते हैं, स्वयं प्रभु करते हैं। भगवान महादेव शिव पुराण में कहते हैं, अगर व्यक्ति, अगर किसी के मन में ये तीन भाव है, ये तीन विचार हैं, तो उसको टेंशन लेने की, उसको अपने आप की चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। उसकी चिंता स्वयं ईश्वर करता है, स्वयं प्रभु करता है। वो तीन भाव क्या हैं, वो तीन विचार क्या हैं जो आपको जानने चाहिए। भगवान महादेव कहते हैं कि जो व्यक्ति अपना इष्ट मजबूत रखता है, जिस भगवान को मानता है, उसका अगर इष्ट मजबूत होना, उस भगवान के प्रति उसकी अटूट आस्था हो, उसको इतना विश्वास हो अपने भगवान पर कि जो करेगा मेरा भगवान अच्छा करेगा। अपना इष्ट मजबूत जो इंसान रखता है ना, उसकी रक्षा स्वयं भगवान करते हैं। और जिस इंसान का कर्म मजबूत हो, जो इंसान मेहनत करने में कमी नहीं रखता हो, जो व्यक्ति आलसी नहीं हो, जिस व्यक्ति के मन में हमेशा मेहनत करने के भाव होना, उसकी भी रक्षा स्वयं भगवान करते हैं। भगवान महादेव कहते हैं कि, कि तीसरा विचार, तीसरा भाव यह है कि जिस व्यक्ति का मन साफ है, जिस व्यक्ति के नीयत में खोट नहीं है, जिस व्यक्ति के मन में छल, कपट, अहंकार, झूठ, फरेब, धोखा नहीं है ना, उसकी रक्षा भी स्वयं भगवान करते हैं। भगवान महादेव कहते हैं कि जिस व्यक्ति का इष्ट मजबूत हो, जो व्यक्ति कर्म पर भरोसा करता हो, जो व्यक्ति मेहनत पर भरोसा करता हो, और जिस व्यक्ति की नीयत साफ हो, जिस व्यक्ति का मन साफ हो, उस व्यक्ति की रक्षा स्वयं भगवान करते हैं। तो ध्यान रख लेना, अगर आपको आगे बढ़ना है, अगर आपको कुछ अचीव करना है, अगर आपको कुछ पाना है, तो इन तीन बातों का भाव अपने मन में जरूर रखना। अपना इष्ट मजबूत रखना, कर्म पर भरोसा रखना और अपनी नीयत साफ रखना। आप कहीं नहीं रुकोगे। आप रुकना तो छोड़ो, आपकी रक्षा स्वयं भगवान करेंगे। इसलिए जब भी जीवन में आगे बढ़ो ना, जब भी कुछ भी कार्य करो, तो मन में ये तीन भाव लाकर काम करना।
जो भी काम करो बस भगवान के ऊपर छोड़ के काम करना और उसमें 101% मेहनत से डूब जाना और काम करना, और काम के साथ में अपनी नीयत साफ कर लेना। मन में छल कपट झूठ फरेब मत रखना, नीयत साफ रख के काम करना। आपका काम कभी अनसक्सेस नहीं होगा, आपका काम हमेशा सक्सेस होगा। तो भगवान महादेव शिव पुराण में कहते हैं कि जिस व्यक्ति का मन साफ हो, जो व्यक्ति कर्म पर भरोसा करता हो और जिस व्यक्ति का इष्ट मजबूत हो, जो व्यक्ति अपने भगवान पर अथाह विश्वास करता हो ना, उसकी रक्षा स्वयं भगवान करते हैं।